तसन विक्रम मेरा सवाल एक मंदर नजर आता है जहां वे रुकने का फैसला लेते हैं आधी रात तक भी तूफान नहीं थमता और दोनों को तेज भूंक लगाती है स्याम कहता है भगवान पर विश्वास रखो भगवान हमें कुछ ना तो कुछ खाने को दे ही देंगे वे हमें भूंका नहीं देख सकते बैठे रहने से कुछ नहीं होगा हमें अपनी भूंक मिटाने के लिए कर्म करना ही पड़ेगा मंदर के पास नारियल के पीड़े लगे हुए हैं जिसे मैं लेने जा रहा हूँ क्या तो मैं भी नारियल लाना है मुझे खाने के लिए मेरे भगवान कुछ ना तो कुछ दे ही देंगे तुम अपने लिए ले आओ फिर गिर्धर उस नारियल के पीड़ के पास जाता है और पीड़ पर चड़ेने लगता है वहे अपने लिए नारियल तोड़े लेता है और एक नारियल तूटकर नीचे गिर जाता है जब गिर्धर अपना नारियल लेकर वापस आता है तब वहे देखता है एक नारियल तो स्याम के पास भी है दोनों देड़न करते हुए अपना अपना नारियल खाने लगते हैं तब अताविक्रम सियाम को बैठे बैठे नारियल मिल गया क्या सियाम का गेधर से कहना सही था तो सन बेताल सियाम भगवान पर विश्वास करता था इसलिए वहे मंदिर में बैठ कर भक्ती में लीन हो गया लेकिन गिर्धर नास्थिक था वह कर्म करने पर विश्वास रखता था इसलिए वह बड़ी मैनर्च से पिड़पा चड़कर अपने लिए नारियल तोड़ता है और एक नारियल तोड़कर उस स्याम की ओर भी फैंक देता है गिर्धर जानता था यदि वह स्याम को नारियल देगा तो वह नहीं लेगा और रात बार भूंके पेट रहेगा इसलिए गिर्धर ने एक नारियल उसकी और गिरा दिया जिससे स्याम को यही लगे कि वह नारियल तो उसे उसके भगवान ने दिया है और इस तरह से स्याम का भ खाना परोज भी दिये जाए तो उसे खाना खाने के लिए हाथ बढ़ाना ही पड़ता है कर्म करना ही पड़ता है सही जवाब लेकिन तू बोला मैं चला